आप सभी का एक बार पुनः हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आपको ज्ञात हो कि आप लगातार अपने समय सारणी का इंतज़ार कर रहे थे और टाइम टेबल आपका आ चुका है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद के जो भी विद्यार्थी हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं वर्ष 2021 में, उनकी समय सारणी आ चुकी है, टाइम टेबल आ चुका है। तो आइए हम इस वीडियो में चर्चा करते हैं कि किस दिन कौन सा पेपर होने वाला है। देखिए, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज वर्ष 2021 की हाई स्कूल तथा इंटरमीडिएट की परीक्षा का कार्यक्रम जो कि इस प्रकार है, चार कॉलम बनाकर दिए गए हैं। पहले में है दिवस तथा दिनांक, समय, दूसरा विषय तथा प्रश्न पत्र हाई स्कूल, विषय तथा प्रश्न पत्र इंटरमीडिएट। देखिए, 24 अप्रैल से परीक्षा प्रारंभ हो रही है, दिन शनिवार है 24 अप्रैल 2021। सुबह का जो पेपर है 8 बजे से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक होगा और दूसरा पेपर जो होता है वो 2 बजे से सवा पाँच बजे तक यानी पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होता है। पहला पेपर जो है वो 24 अप्रैल शनिवार को हाई स्कूल का हिंदी है और जो बच्चे प्रारंभिक हिंदी पढ़ते होंगे उनका प्रारंभिक हिंदी है सुबह के पाली में। और द्वितीय पाली यानी शाम के वक्त 24 अप्रैल को ही इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी हैं उनका पेपर होगा हिंदी या जो साहित्यिक हिंदी यानी आर्ट साइड के बच्चे हैं उनका साहित्यिक हिंदी और जो साइंस साइड के बच्चे हैं उनका सामान्य हिंदी का पेपर 24 अप्रैल को द्वितीय पाली में होगा। अब देखिए, सोमवार को 26 अप्रैल 2021 को प्रातः 8 बजे से 11:15 तक हाई स्कूल की पाली, अरबी, फारसी इन विषयों से जो भी विद्यार्थी पढ़ते हैं उनका पेपर सोमवार 26 अप्रैल को होगा। और इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी संगीत गायन, संगीत वादन या नृत्य कला यह विषय पढ़ते हैं उनका भी प्रथम पाली में सोमवार 26 अप्रैल को पेपर होगा। अब देखिए, द्वितीय पाली में 26 अप्रैल को संगीत गायन हाई स्कूल के लिए है और इंटरमीडिएट में जो भी विद्यार्थी सामान्य आधिकारिक विषय यानी व्यावसायिक वर्ग के लिए कृषि शस्य विज्ञान प्रथम प्रश्न पत्र कृषि भाग एक के लिए, कृषि शस्य विज्ञान एग्रो नामी षष्ठम प्रश्न पत्र कृषि भाग दो के लिए इनका पेपर होगा।
आगे देखिए, मंगलवार 27 अप्रैल 2021 को प्रातः आठ बजे से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक हाई स्कूल के विद्यार्थियों के लिए गृह विज्ञान केवल बालिकाओं के लिए होता है एवं गृह विज्ञान बालकों के लिए तथा उनके बालिकाओं के लिए जिन्होंने इसे अनिवार्य विषय के रूप से नहीं लिया है, उनके लिए जो भी गृह विज्ञान के यानी विद्यार्थी हैं, उनका पेपर 27 अप्रैल 2021 प्रथम पाली में हाई स्कूल का होगा। और प्रथम पाली में इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी उर्दू, गुजराती, पंजाबी, बांग्ला, मराठी, असमी, उड़िया, कन्नड़, सिंधी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, नेपाली इन विषयों से पढ़ते हैं, उनके लिए प्रथम पाली में पेपर होगा। अब देखिए 27 अप्रैल को ही द्वितीय पाली में हाई स्कूल का कोई भी पेपर नहीं होगा, परंतु इंटरमीडिएट के कोई भी छात्र जो कि बही खाता तथा लेखा शास्त्र यानी वाणिज्य कॉमर्स वाले जो भी विद्यार्थी हैं उनका पेपर होगा, या जो भूगोल विषय से पढ़ते हैं उनका भी 27 अप्रैल द्वितीय पाली में पेपर निर्धारित किया गया है। ये ट्वेल्थ के बच्चों के लिए है। अगला देखिए, बुधवार 28 अप्रैल 2021 प्रातः आठ बजे से ग्यारह पंद्रह तक हाई स्कूल के जो भी विद्यार्थी चित्रकला या रंजन कला पढ़ते हैं उनका पेपर होगा 28 अप्रैल प्रथम पाली में। और इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी सैन्य विज्ञान से पढ़ते हैं उनका प्रथम पाली में ये पेपर होगा। अब देखिए, सायं दो बजे से पाँच पंद्रह यानी द्वितीय पाली में जो भी बच्चे कंप्यूटर से पढ़ते हैं हाई स्कूल में उनका 28 अप्रैल को द्वितीय पाली में कंप्यूटर का पेपर है। और इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी व्यापारिक संगठन एवं पत्र व्यवहार यानी कॉमर्स के जो भी विद्यार्थी हैं 28 अप्रैल द्वितीय पाली में उनका यह पेपर होगा। और जो गृह विज्ञान विद्यार्थी लिए हैं गृह विज्ञान का भी ठीक उसी दिन पेपर निर्धारित किया गया है। अब देखिए, बृहस्पतिवार 29 अप्रैल 2021 प्रातः आठ बजे से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक यानी प्रथम पाली में जो भी विद्यार्थी हाई स्कूल के गुजराती, उर्दू, पंजाबी, बांग्ला, मराठी, असमी, उड़िया, कन्नड़, कश्मीरी, सिंधी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, नेपाली ये सब पढ़ते हैं, उनके लिए प्रथम पाली में उनतीस अप्रैल को ये पेपर निर्धारित किए गए हैं। इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी चित्रकला, चित्रकला, प्रावैधिक, रंजन कला यह पढ़ते हैं उनके लिए 29 अप्रैल प्रथम पाली में यह पेपर निर्धारित किया गया है। 29 अप्रैल द्वितीय पाली में संगीत वादन के जो भी विद्यार्थी हाई स्कूल में हैं उनके लिए पेपर निर्धारित किया गया है। और ट्वेल्थ में अर्थशास्त्र तथा वाणिज्य भूगोल से जो भी विद्यार्थी पढ़ते हैं 29 अप्रैल को द्वितीय पाली में उनका पेपर निर्धारित किया गया है। अब देखिए 30 अप्रैल दिन शुक्रवार है, सुबह प्रथम पाली में अंग्रेजी विषय का पेपर निर्धारित किया गया है और 30 अप्रैल द्वितीय पाली में हाई स्कूल का कोई भी पेपर नहीं है, परंतु जो भी विद्यार्थी कंप्यूटर, कृषि, वनस्पति विज्ञान द्वितीय प्रश्न पत्र एवं कृषि अर्थशास्त्र सप्तम प्रश्न पत्र के जो भी विद्यार्थी हैं वो इंटरमीडिएट की परीक्षा 30 अप्रैल द्वितीय पाली में देंगे। अब देखिए शनिवार 1 मई 2021 में हाई स्कूल में जो भी वाणिज्य से पढ़ते हैं उनका पेपर निर्धारित किया गया है प्रथम पाली में, और इंटरमीडिएट प्रथम पाली में पाली, अरबी, फारसी से जो भी विद्यार्थी पढ़ते हैं उनके लिए पेपर निर्धारित किया गया है। 1 मई द्वितीय पाली में हाई स्कूल सिलाई की परीक्षा का निर्धारण है और अंग्रेजी की परीक्षा का निर्धारण 1 मई को किया गया है इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के लिए। 12th के जो भी विद्यार्थी हैं उनका इंग्लिश का जो पेपर है वो 1 मई को निर्धारित किया गया है। अब देखिए सोमवार 3 मई को हाई स्कूल की सामाजिक विज्ञान के पेपर का निर्धारण किया गया है और द्वितीय पाली में हाई स्कूल की कोई भी परीक्षा का निर्धारण नहीं है, जबकि इंटरमीडिएट के इन विषयों का निर्धारण किया गया है। मंगलवार 4 मई को जो भी विद्यार्थी प्रथम पाली में कृषि विज्ञान से पढ़ते हैं उनका हाई स्कूल का पेपर होगा और इंटरमीडिएट में इस दिन कोई भी पेपर प्रथम पाली में निर्धारित नहीं है। 4 मई मानव विज्ञान, रिटेल ट्रेनिंग इत्यादि से रिलेटेड जो भी विषय पर आप अध्ययन करते हैं उनका द्वितीय पाली में हाई स्कूल की परीक्षा निर्धारित की गई है। और 4 मई को ही रसायन विज्ञान और इतिहास का पेपर द्वितीय पाली में इंटरमीडिएट के छात्रों के लिए निर्धारित किया गया है। बुधवार 5 मई प्रथम पाली में class 10th के जो भी विद्यार्थी हैं उनका विज्ञान विषय का पेपर निर्धारित किया गया है बुधवार 5 मई यानी प्रथम पाली में। अब आगे देखिए 5 मई बुधवार द्वितीय पाली में हाई स्कूल का कोई भी प्रश्न पत्र नहीं है और इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी शस्य विज्ञान यानी व्यावसायिक या मानव विज्ञान से पढ़ते हैं, इन विषयों से पढ़ते हैं, उनका पेपर निर्धारित है द्वितीय पाली में। 6 मई 2021 प्रथम पाली में हाई स्कूल का कोई पेपर नहीं है, द्वितीय पाली में भी हाई स्कूल का कोई पेपर नहीं है। इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र या तर्कशास्त्र पढ़ते हैं उनका 6 मई प्रथम पाली में पेपर निर्धारित किया गया है और द्वितीय पाली में जो भी बच्चे जीव विज्ञान और गणित पढ़ते हैं उनका पेपर निर्धारित कर दिया गया है।
अब देखिए 8 मई के दिन संस्कृत के जो भी विद्यार्थी हाई स्कूल में पढ़ाई करते हैं, टेंथ के विद्यार्थी जो भी संस्कृत विषय से अध्ययन कर रहे हैं, 8 मई प्रथम पाली में उनका पेपर है। और इन विषयों में अगर आप काष्ठ शिल्प, ग्रंथ शिल्प, सिलाई भी विद्यार्थी संस्कृत विषय से अध्ययन करते हैं class 10th में, उनका 8 मई को पेपर निर्धारित किया गया है। और काष्ठ शिल्प, ग्रंथ शिल्प, सिलाई इत्यादि से संबंधित जो भी बच्चे इंटरमीडिएट की पढ़ाई करते हैं उनका प्रथम पाली में 8 मई को पेपर निर्धारित है। और द्वितीय पाली में हाई स्कूल का 8 मई को कोई भी पेपर निर्धारित नहीं किया गया है। जबकि class 12th के जो भी विद्यार्थी बीमा सिद्धांत एवं व्यवहार या अर्थशास्त्र या भौतिक विज्ञान से पढ़ाई करते हैं उनका 8 मई द्वितीय पाली को पेपर निर्धारित किया गया है class 12th के विद्यार्थियों के लिए। अब देखिए सोमवार 10 मई को प्रथम पाली में गणित की परीक्षा हाई स्कूल के लिए निर्धारित की गई है, जबकि इंटरमीडिएट के जो भी विद्यार्थी हैं उनका गणित तथा प्रारंभिक सांख्यिकी वाणिज्य वर्ग के लिए प्रथम पाली में पेपर निर्धारित है। और द्वितीय पाली में इंटरमीडिएट के जो भी बच्चे समाजशास्त्र विषय से अध्ययन कर रहे हैं उनका पेपर निर्धारित किया गया है। अब देखिए मंगलवार 11 मई 2021 प्रथम पाली में हाई स्कूल की कोई भी परीक्षा निर्धारित नहीं की गई है, जबकि इंटरमीडिएट प्रथम पाली में फल एवं खाद्य संरक्षण, पाकशास्त्र, परिधान रचना इत्यादि ये जो भी विषय हैं इससे संबंधित जो भी आप अध्ययन करते हैं इंटरमीडिएट के छात्र, वो 11 मई 2021 को अपना पेपर प्रथम पाली में दे सकते हैं। अब देखिए 11 मई द्वितीय पाली में संस्कृत जो भी 12th में लिए होंगे बच्चे उनका द्वितीय पाली में 11 मई को पेपर निर्धारित किया गया है। 12 मई प्रातः 8 बजे यानी प्रथम पाली में फल एवं खाद्य संरक्षण इत्यादि जो भी बच्चे इंटरमीडिएट में पढ़ाई कर रहे हैं उनकी परीक्षा निर्धारित की गई है। द्वितीय पाली में भी class 10th का कोई भी सब्जेक्ट निर्धारित नहीं है, जबकि नागरिक शास्त्र से जो भी विद्यार्थी अध्ययनरत हैं उनकी परीक्षा निर्धारित की गई है द्वितीय पाली में। तो आशा करते हैं कि आपको बहुत अच्छे से अपना प्रश्न पत्र समझ में आया होगा, सॉरी समय सारणी समझ में आई होगी। अगर हम सिर्फ साइंस साइड के बच्चों का निर्धारित करें तो आपकी जो हिंदी है वो 24 मई सॉरी 24 अप्रैल को है हिंदी की परीक्षा। दूसरा क्लास हाई स्कूल के लिए हम बता रहे हैं। गृह विज्ञान जो है वो 27 अप्रैल को निर्धारित किया गया है। चित्रकला का पेपर 28 अप्रैल को है।
अंग्रेजी का पेपर 30 अप्रैल को है। सामाजिक विज्ञान का पेपर 3 मई को है। विज्ञान का पेपर 5 मई को है। संस्कृत का पेपर 8 मई को है। गणित का पेपर 10 मई को है। ये हाई स्कूल के विद्यार्थियों के लिए था। और देखिए ट्वेल्थ के कुछ महत्वपूर्ण विषयों को हम बता देते हैं आपको। देखिए हिंदी का जो पेपर है वो 24 अप्रैल को है इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के लिए। गृह विज्ञान का जो पेपर है वो 28 अप्रैल को है इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के लिए। एक मई को अंग्रेजी का पेपर है इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के लिए। रसायन विज्ञान का 4 मई को, यानी केमिस्ट्री आपका 4 मई को है इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों के लिए। जीव विज्ञान या गणित से अगर आप अध्ययन कर रहे हैं तो 6 मई को पेपर निर्धारित किया गया है class 12th का। भौतिक विज्ञान जो है वो आपका 8 मई को है class 12th के जो भी विद्यार्थी हैं। समाजशास्त्र अगर आप पढ़ते हैं तो class 12th का 10 मई को समाजशास्त्र का पेपर निर्धारित किया गया है। और अगर आप संस्कृत पढ़ते हैं तो class 12th का पेपर संस्कृत का 11 मई को निर्धारित किया गया है। तो आशा करते हैं कि यह वीडियो पसंद आया होगा आपको। धन्यवाद। जय हिंद, महादेव। घर रहिए, सुरक्षित रहिए और अपनी तैयारी बेहतर रूप से जारी रखिए।